Hello everyone, this is Ram Bishnoi and you are watching geography Guru. आज के इस एपिसोड में, इस वीडियो में हम क्या बात करेंगे, आज हम बात करने वाले हैं class 10th Economics की और कंटिन्यू रखेंगे हमारी class 10th SST Social Science की मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज़ को। ये जो हमारी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज़ है, इस सीरीज़ में हम chapter wise most important questions आपके साथ शेयर करते हैं और ये सीरीज़ हमारी एग्जाम ओरिएंटेड सीरीज़ है, यानी कि यहाँ पे इस सीरीज़ में हमारा मेन जो फोकस है वो आपके बोर्ड एग्जाम्स रहते हैं। वो सारा कंटेंट जो यहाँ पर हम डिस्कस करते हैं वो आपके बोर्ड एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहता है। इस सीरीज़ के थ्रू हम हिंदी मीडियम के लिए 100% कंटेंट है वो पब्लिश कर चुके हैं SST का, यानी टोटल चैप्टर ऑलरेडी हम पब्लिश कर चुके हैं। जहाँ तक इंग्लिश मीडियम की बात है तो हमारे जियो के लास्ट 2 चैप्टर्स पेंडिंग है, जिसको हम विद इन 1 वीक पब्लिश करने वाले हैं। इसके साथ साथ आपका मैप वर्क, MCQs या डिटेल चैप्टर की एक्सप्लेनेशन है, सारे वीडियोस अवेलेबल है। कहाँ मिलेंगे आपको, प्लेलिस्ट में जाना है। प्लेलिस्ट में आप class 10th social science most important questions की सीरीज़ है, इसके अलावा class 10 सोशल साइंस के कुछ और भी बैच, जैसे मैप वर्क के लिए अलग से बना रखा है, MCQs के लिए अलग से आपको एक बैच मिल जाएगा, तो वहाँ पर आप सर्च कर सकते हो। इसके साथ साथ सैम्पल क्वेश्चन पेपर वगैरह है, तो उसके लिए भी अलग से एक प्लेलिस्ट बना दी गई है। ये जो आज हम डिस्कस करने वाले हैं, आज का हमारा चैप्टर रहेगा class 10th Economics का फोर्थ चैप्टर है, Globalisation एंड इंडियन इकोनॉमी। सबसे पहले मैं बता दूं कि ये जो चैप्टर है cbse के स्टूडेंट्स के लिए, इसमें से काफ़ी सारा पार्ट है जो डिलीट हो चुका है, यानी कि उसको रिमूव कर दिया गया है। उनके लिए ओनली 2 टॉपिक्स रह गए, globalization, what is globalization and factors of globalization. बाकी सारा का सारा उड़ा दिया गया है। हाँ, जो अदर बोर्ड के स्टूडेंट्स हैं उनको पूरा का पूरा चैप्टर है, वो कंटेंट है, उसको अच्छे से समझना होगा। और बाकी जो cbse के स्टूडेंट्स हैं, they need to focus on only on these 2 topics. Okay, तो यहाँ पे हम सबसे पहले 1 मार्कर क्वेश्चन की बात करेंगे। After that we will discuss the 2 and 3 marker question and in the end we are going to discuss long answer type questions, यानी कि 5 मार्कर क्वेश्चन की हम बात करेंगे। Let's begin. चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो की, इस एपिसोड की, और डिस्कस करेंगे इस इजी से चैप्टर से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को। सबसे पहले 1 मार्कर क्वेश्चन की हमें बात करनी है, तो सबसे पहला फर्स्ट जो हमारा क्वेश्चन रहेगा, फर्स्ट क्वेश्चन हमें दिया गया व्हाट इज Globalisation. ये Globalisation क्या होता है? देखिए हिंदी में कहें तो इसको बोलते हैं वैश्वीकरण। वैश्वीकरण दो शब्दों से मिलकर बना, विश्व जमा में एकीकरण, यानी कि पूरे विश्व का एक हो जाना, that is वैश्वीकरण। इंग्लिश में कहें तो ये Globalisation वर्ड बनता है। Globalisation क्या है? देखिए ग्लोबल वर्ड से बना है। The world has turn into a global village. Nowadays the world has turn into a global village, कि पूरा विश्व है वो एक गांव की तरह हो गया, तो उसे Globalisation बोलते हैं। Okay, the process of turning the world into a global village is known as globalization. आप ऐसे भी बता सकते हो, या यूं भी कह सकते हो कि nowadays the world The countries are interdepending on each other. World's जो कंट्रीज़ हैं वो एक दूसरे के ऊपर इंटरडिपेंड करती है, ये भी Globalisation है। या यूँ भी कह सकते हैं the process of rapid integration of the world, it is globalization. आप अपनी लैंग्वेज में कैसे बता सकते हो? सो, देखिए सबसे ईजी तो डेफिनेशन यही रहेगी कि nowadays the world has turn into a global village, इसे हम Globalisation कहेंगे। ओके, या फिर यूँ भी कह सकते हो the globalization is the process of rapid integration और इंटरकनेक्शन बिटवीन द कंट्रीज. जो आपस में कनेक्शन बन रहा है ना हमारा, आपस में इंटरडिपेंडेंट हो गए हैं, तो इसे हम Globalisation की प्रोसेस बोलते हैं। अब देखिए हमारा जो प्रोडक्ट है वो चाइना में मिल रहा है, हमारा प्रोडक्ट अफ्रीका में मिल रहा है, अफ्रीकन प्रोडक्ट इंडिया में मिल रहा है, इंडियन प्रोडक्ट ऑस्ट्रेलिया में मिल रहा है। हम यहाँ घर पे बैठे हुए किसी भी कंट्री का प्रोडक्ट है वो यूज़ कर पा रहे हैं, ऑर्डर दे पा रहे हैं। यही तो Globalisation है। यानी मार्केट ऐसा रहा ही नहीं कि मार्केट अलग है, मार्केट यूएसए की मार्केट, ऑस्ट्रेलिया के मार्केट, इंडिया चाइना की मार्केट एक हो चुकी है, सारे प्रोडक्ट मिल रहे हैं। तो this process of rapid integration of the world market is known as globalization. इसीलिए तो हम ग्लोबल विलेज की तरह हो गए। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट हमारा सेकंड क्वेश्चन है what is an MNC. MNC क्या है? देखिए MNC stands for multinational company. Okay, a multinational company is a company that owns और controls production in more than one nation. कि एमएनसी क्या है? मल्टीनेशनल। मल्टीनेशनल को हिंदी बोलते हैं बहुराष्ट्रीय, जो एक से ज़्यादा राष्ट्र में, एक से ज़्यादा देशों में व्यापार करती है या फिर प्रोडक्शन करती है। ओके, उसे मल्टीनेशनल कंपनी कहेंगे। A multinational company is a company that owns और controls production in more than one nation. Okay, जैसे देखिए इंडिया में आप काफ़ी सारी सेलफोन की कंपनी को देख लीजिए, चाहे वो आईफोन हो, चाहे वो आपकी नोकिया हो, वीवो हो, ओप्पो हो, वन प्लस हो, कोई भी कंपनी लगा लीजिए। ओके, तो ये कंपनी है मल्टीनेशनल कंपनी है, ये एक से ज़्यादा देशों में अपना बिजनेस कर रही है, प्रोडक्शन कर रही है। आप कोल्ड ड्रिंक की कंपनीज में कोई भी लगा लीजिए, चाहे वो कोक हो, चाहे वो पेप्सी हो, ये क्या है? मल्टीनेशनल कंपनीज है। टाटा इंडियन कंपनी की बात करें, टाटा, रैनबैक्सी, ये सारी मल्टीनेशनल कंपनीज है because they are on, they are owning और controlling production in more than one nation. Okay, clear? तो उसे हम बोलते हैं multinational company. Now let's move to the next one. Next जो हमारा क्वेश्चन रहेगा, थर्ड क्वेश्चन को देखिए, which regions are favourable for MNC to set up production. कि कोई मल्टीनेशनल कंपनी है वो जैसे दूसरे देश में जाएगी और वहाँ पर जाकर के प्रोडक्शन को सेटअप करेगी, तो ये बताइए कि वो कहाँ पर सेटअप करेगी, कौन से इलाके उसके लिए फेवरेबल होते हैं। देखिए मेनली थ्री फैक्टर्स हैं that attract the multinational company. Multinational company को तीन फैक्टर अट्रैक्ट करते हैं, कौन कौन से? uh, पहला है availability of the cheap raw material, जहाँ पर सस्ता कच्चा माल मिल जाए। ओके, यानी कि जहाँ पर रॉ मटेरियल सस्ता मिलता हो, पहला फैक्टर हो गया। सेकंड फैक्टर है अवेलेबिलिटी ऑफ द स्किल्ड और अनस्किल्ड, चीप लेबर, जहाँ पे सस्ता श्रमिक मिल जाए। और तीसरा जो फैक्टर होता है, तीसरा फैक्टर है क्लोजनेस टू द मार्केट, जहाँ पर बाजार हो। तीन चीज़ें देखिए, अब इंडिया में जो मल्टीनेशनल कंपनी आ, आ रही है, क्यों आ रही है? देखिए यहाँ पे रॉ मटेरियल अवेलेबल है, जैसे एग्रो बेस्ड जो इंडस्ट्रीज़ है तो उनके लिए कच्चा माल यहीं पे अवेलेबल है। जो मिनरल बेस्ड इंडस्ट्रीज है उनके लिए भी रॉ मटेरियल यहीं पे अवेलेबल है, एक चीज़ होगी। दूसरा क्या है, यहाँ पे चीप लेबर अवेलेबल है, सस्ते लेबर अवेलेबल है, चाहे वो स्किल्ड चाहिए चाहे वो अनस्किल्ड चाहिए, सस्ते में है भाई, बहुत बेरोजगारी है तो वो भी अवेलेबल है। कंपनी यहाँ पे आ रही क्योंकि अगर सस्ते में चीप रॉ मटेरियल अवेलेबल है, चीप लेबर अवेलेबल है, it means that production cost तो कम होगी ना, प्रॉफिट ऊपर की तरफ जाएगा। तीसरी जो चीज़ है, जिसको तीसरा जो फैक्टर है जो एमएनसीज को अट्रैक्ट करता है, that is the market, closeness to the market. 140 crore है हम, एक बड़ी मार्केट है, यहीं पे बिक जाएगा माल। ओके, तो ये तीन फैक्टर देखते हैं कि जहां पर उनको लगे कि यह मार्केट भी है, सामान बिक भी जाएगा, ओके, यहीं पे हमें कंज्यूम कर देना है, यहीं पे हमें रॉ मटेरियल भी मिल रहा है, यहीं पे हमें चीप स्किल्ड और अनस्किल्ड लेबर मिल रही है, तो वहीं पे वो इन्वेस्ट कर देती है। तो यहाँ पे आप पॉइंट्स में लिख सकते हो कि the three factors that attract, that attract the MNCs are raw material, second one is the cheap skilled और unskilled labour, and third one is the closeness to the market. Now let's move to the next one. Next जो हमारा क्वेश्चन रहेगा, फोर्थ क्वेश्चन है, what is the most common route for MNCs investment. देखिए एमएनसीज इन्वेस्टमेंट जब करती है, मल्टीनेशनल कंपनी है ना, अब ये वो इन्वेस्टमेंट करेगी, जैसे इंडिया में अगर आती है तो कैसे इन्वेस्ट करेगी, यहाँ पे आकर के डायरेक्ट अपनी कंपनी सेटअप कर लेगी, इंडस्ट्री सेटअप कर लेगी? नहीं, ऐसा नहीं करती। देखिए थ्री रूट्स होते हैं, तीन तरीके होते हैं। हमसे पूछा गया मोस्ट कॉमन, हम आ, पहले तीनों की बात करते हैं। सबसे आ, पहले अगर बात की जाए तो वो क्या करते हैं कि जैसे एक जॉइंट सेटअप कर लेते हैं कई बार, partnership. Sometimes multinational companies do the partnership with the local company, local company के साथ वो पार्टनरशिप करते हैं। जैसे मारुति सुजुकी, सुजुकी बाहर से आई, मारुति के साथ पार्टनरशिप कर ली। हीरो होंडा, होंडा बाहर से आई, हीरो के साथ पार्टनरशिप कर ली। ओके, एक तरीका तो ये होता है। सेकंड होता है by placing order to the local producers. Local producer को ऑर्डर दे देते हैं। जैसे लुधियाना में देखिए बड़ी बड़ी जो ब्रांड है कपड़ों के, वो ऑर्डर दे देते हैं, यहाँ से प्रोडक्शन होता है और उसको अपना ठप्पा लगा करके बेच देते हैं। दूसरा तरीका ये, by placing order to the local producers. ठीक। थर्ड जो तरीका होता है, by buying up the local companies. अब जो मोस्ट कॉमन रूट कौन सा है, the most common route for MNCs investment is to buy up local companies. कि जो लोकल कंपनी होती है, छोटी कंपनी होती है, उसको वो खरीद लेती है and then expand the production. उसके बाद वो धीरे धीरे करके उसको एक्सपेंड करती है बिजनेस को। ये सबसे कॉमन रूट होता है, सबसे ज़्यादा वो ऐसा ही करती है, क्योंकि छोटी कंपनी को जो वो खरीदती है तो उनको कुछ मार्केट मिल जाती है, कुछ कस्टमर मिल जाते हैं और कुछ एम्प्लॉयज़ मिल जाते हैं जिनको वहाँ की समझ होती है। Okay, so the most common route for MNCs investment is to buy up local companies and then expand the production.
नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन रहेगा, फिफ्थ क्वेश्चन है हमारा, why are Chinese toys so popular in India? जो चाइनीज़ टॉयज़ हैं वो इंडिया में काफ़ी पॉपुलर हैं, तो क्यों है? देखिए दो कारणों से है, because of the cheaper prices and second because of new designs. Designs उनके अट्रैक्टिव होते हैं और सेकंड उनके रेट कम होते हैं, दाम कम होते हैं, तो इसलिए वो अच्छे खासे पॉपुलर होते हैं। Now let's move to the next one. Next जो हमारा क्वेश्चन रहेगा, सिक्स्थ क्वेश्चन दिया गया, what is a trade barrier? Trade barrier क्या होता है? हिंदी में बोलते हैं व्यापार अवरोधक। वैसे देखिए ये ट्रेड बैरियर होते हैं ना, ये अगर आप जैसे रोड पे जाते हो तो वहाँ पे आपको स्पीड ब्रेकर मिलते हैं, तो ये स्पीड ब्रेकर की तरह ही होते हैं ट्रेड में। ट्रेड बैरियर क्या होते हैं? Tax on imports by the government is called trade barrier. कि जो इंपोर्ट होता है, इंपोर्ट समझते हो ना, जो बाहर से अंदर की तरफ सामान आ रहा है, हमारे देश में आ रहा है, कहीं से भी आ रहा है, उसके ऊपर जो टैक्स लगाए जाते हैं उसे बोलते हैं trade barrier. Tax on imports by the government is known as trade barriers. It is called barrier because some restrictions have been set up. इसको बैरियर इसलिए कहा जाता है क्योंकि उस रिस्ट्रिक्शंस लग जाती है। मान लीजिए हंड्रेड रुपीज़ का कोई प्रोडक्ट आ रहा है, उसके ऊपर टैक्स इंपोज कर दिया गया फिफ्टी रुपीज़, वन फिफ्टी का हो गया, महंगा हो गया, तो उसकी डिमांड कम हो जाएगी, रेट ऊपर जाएगा, डिमांड कम हो जाएगी, ओके, प्रॉफिट कम हो जाएगा जो भी प्रोड्यूसर है उनके लिए। तो ये ट्रेड बैरियर कहलाते हैं। Okay, so imposing tax on imports by the government is known as trade barrier and it is called barrier because some restrictions are set up on the trade, क्योंकि ट्रेड के ऊपर कुछ रिस्ट्रिक्शंस लग जाती है। क्लियर? हिंदी बोलते हैं व्यापार अवरोधक। क्लियर? उसके बाद नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन रहेगा, सेवन्थ क्वेश्चन है, what does the term liberalisation mean? Liberalisation का मतलब क्या होता है? रिमूविंग बैरियर्स और restrictions set by the government is known as the liberalisation. देखिए जो ट्रेड बैरियर लगा के वो व्यापार को, बिजनेस को, ट्रेड को रोकते हैं, ठीक, उन्हीं को जब हटा दिया जाता है ट्रेड बैरियर को, that is known as liberalisation. So removing barriers और the restriction set by the government is known as liberalisation. जैसे इंडिया की बात करें तो इंडिया ने 1947 के बाद, after the independence, Indian government impose trade barriers. हमने ट्रेड बैरियर्स लगा दिए थे, टैक्स बढ़ा दिए थे कि भाई बाहर का सामान अंदर आना नहीं चाहिए। क्यों? We wanted to protect our industries. हम अपनी इंडस्ट्रीज़ को प्रोटेक्ट करना चाहते थे कि बाहर का सामान आता तो इंडियन इंडस्ट्रीज़ ग्रो ही नहीं कर पाती। ओके, उसके बाद 1991 में हमने क्या किया, we removed trade barrier, that was known as liberalisation. उसे हम कहा गया कि हमने लिबरलाइजेशन की पॉलिसी को अडॉप्ट किया। ओके, 1991 में क्यों अडॉप्ट किया? उस वक्त हमें लगा था कि भाई इंडियन इंडस्ट्रीज़ है, अच्छी खासी बड़ी हो गई है, अब तो कम्पीट करना ही चाहिए, दो दो हाथ हो जाए, तो इसलिए हमने वहाँ से ट्रेड बैरियर को हटा दिया था। तो जब ट्रेड बैरियर को हटाया जाता है तो उसे बोलते हैं लिबरलाइजेशन। सो रिमूविंग बैरियर्स और restrictions on the trade imposed or set by the government is known as liberalisation. Okay, now let's move to the next one. Next जो हमारा क्वेश्चन रहेगा, एट्थ क्वेश्चन हमें दिया गया। एट्थ क्वेश्चन है हमारा, what is W T O? W T O क्या है? देखिए W T O stands for World Trade Organization है ये। Okay, which monitors the liberalisation of trade at international level. देखिए W T O is an international organisation है that stands for World Trade Organization and the main objective of W T O is to liberalise the international trade. ये कोशिश क्या करता है कि भाई ओपन ट्रेड पॉलिसी होनी चाहिए, खुले व्यापार की नीति, रिस्ट्रिक्शंस, ट्रेड बैरियर्स होने नहीं चाहिए, इसकी कोशिश करता है W T O. Okay, so W T O stands for World Trade Organization. It is an international organisation that's main aim is to liberalise international trade. अंतर्राष्ट्रीय जो व्यापार है उसको खुला बनाना, मुक्त बनाना, ट्रेड बैरियर्स को हटाना, ये इसका मुख्य काम है। उसके बाद नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन रहेगा, what is tariff? Tariff क्या होता है? Tariff is a tax imposed on imported goods and services. देखिए टैरिफ क्या होता है, एक टैक्स होता है that is imposed on the imported goods and services. जो बाहर से आने वाले गुड्स और सर्विसेज होते हैं उसके ऊपर जो टैक्स लगाया जाता है उसे टैरिफ बोलते हैं। ओके, यानी कि जो हमने ऊपर बात की थी ना कि sometimes government impose taxes on imports, तो जो टैक्स इंपोर्ट के ऊपर लगाए जाते हैं वही टैरिफ होते हैं। क्लियर? ये कैसे किया जाता है, जो ट्रेड होता है उसको कंट्रोल करने के लिए किया जाता है कि हमें वो चीज़ चाहिए या नहीं चाहिए, चाहिए तो कितनी चाहिए। ओके, टैक्स कम ज़्यादा करके ऐसे कुछ किया जाता है। Now let's move to the next one. Next जो हमारा क्वेश्चन रहेगा, टेंथ क्वेश्चन है, what are S E Z? S E Z क्या होते हैं ये हमें बताना है। देखिए S E Z that stands for special economic zone. Special economic zone होते हैं ये। स्पेशल इकोनॉमिक जोन क्या होते हैं कि S E Z is a special economic zone of a country that are being set up by the central और the state government to attract foreign companies to invest in India. S E Z क्या होते हैं? S E Z is a special economic zone होते हैं of a country are being set up by the central और the state government to attract foreign companies. ये सेंट्रल या स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा सेटअप किए जाते हैं ताकि विदेशी कंपनियां आए। देखिए मैं इजी लैंग्वेज में हम समझते हैं, जैसे गुरुग्राम के आसपास है, दिल्ली एनसीआर के आसपास है, हरियाणा गवर्नमेंट ने एक एस ई जेड बना दिया, ठीक। अब वहाँ पे क्या देते हैं वो, वहाँ पे देखिए रोड फैसिलिटीज़ दे दी, वहाँ पे ट्रांसपोर्ट की फैसिलिटीज़ दे दी, वहाँ पे सिक्योरिटी दे दी, वहाँ पे हेल्थ फैसिलिटीज़ दे दी, एजुकेशन फैसिलिटीज़ दे दी, टैक्स फ्री लैंड अवेलेबल करवा दी गई, ओके, सब कुछ दे दिया गया ताकि फ़ोन कंपनी जाए और वहाँ पे इन्वेस्ट करें। अब वहाँ पे क्या होता है कि टेन ईयर्स के लिए, फाइव ईयर्स के लिए टैक्स फ्री लैंड दी जाती है, और क्या चाहिए कंपनी को। तो S E Z are the special economic zone of a country that are being set up by the central और the state government to attract the foreign companies. जो विदेशी कंपनी होती है उनको अट्रैक्ट करने के लिए ऐसा किया जाता है, तो ऐसे एरिया को बोलते हैं S E Z, special economic zone.
उसके बाद नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन रहेगा, इलेवेंथ क्वेश्चन है, Why are special economic zones being set up by the central and the state governments in India? तो ये हम ऊपर भी डिस्कस कर चुके हैं, टू अट्रैक्ट फॉरेन कंपनीज और MNCs to invest in India. कि ये क्यों किया जाता है? ताकि जो फॉरेन कंपनीज है उनको हम अट्रैक्ट कर पाएँ, वो इंडिया में इन्वेस्ट करें, इसके लिए ऐसा किया जाता है। Now let's move to the next one. Next जो हमारा क्वेश्चन रहेगा twelfth, differentiate between investment and foreign investment. Investment और फॉरेन इन्वेस्टमेंट में हमें डिफरेंस बताना है। देखिए, जब हम सिंपल से तरीके से समझते हैं कि आपने एक शॉप ली, जगह ली, शॉप बनाई, उसमें फर्नीचर लगाया, जो भी सामान था वो आपने रखा, पैसा लगा, उसे हम बोलते हैं इन्वेस्टमेंट हो गया इतना। ऐसा ही होता ना, घर पे हमने घर बनाया, हम कहते हैं कि इतना इन्वेस्टमेंट हो गया, ओके। और ये इन्वेस्टमेंट अगर कोई विदेशी कंपनी करे, फॉरेन कंपनी करे, तो हम उसे फॉरेन इन्वेस्टमेंट बोल देंगे, okay. The money that is spend to buy assets, assets को खरीदने के लिए जो हम पैसा खर्च करते हैं, that is land, building, machine, other equipment etcetera, it is known as investment, okay. The money that is spent to buy assets such as land, building, machines and other equipments is called investment. While the investment is made by the MNCs, it is called foreign investment. कि जब MNC मल्टीनेशनल कंपनी अगर इन्वेस्टमेंट करती है तो वो फॉरेन इन्वेस्टमेंट होगा, क्योंकि विदेशी कंपनी है, उसने आकर के पैसा लगाया, तो उसके आगे हम फॉरेन वर्ड लगा देते हैं, ओके, क्लियर। तो इन्वेस्टमेंट और फॉरेन इन्वेस्टमेंट में डिफरेंस बस इतना सा है कि अगर हम लोकल पर्सन अगर कोई चीज़ में इन्वेस्ट करें तो वो इन्वेस्टमेंट है, अगर कोई एमएनसीज मल्टीनेशनल कंपनी अगर इन्वेस्ट करी है उन्हीं चीज़ों के लिए तो that is known as foreign investment. Now let's move to the next one. Next जो हमारा क्वेश्चन रहेगा क्वेश्चन नंबर थर्टीन। थर्टीन हमारा क्वेश्चन है name some Indian MNCs. Indian MNCs के हमें नाम बताने हैं कुछ। तो देखिए इंडियन एमएनसीज में टाटा मोटर्स है, that is in the sector of automobile, Infosys है IT sector में, Ranbaxy in medicines, Asian Paints in paints and Sundram Fasteners in nuts and bolts. तो ये कुछ इंडियन कंपनीज है जो मल्टीनेशनल कंपनीज है, यानी कि ये बाहर इन्वेस्टमेंट कर रखा है, कई सारे देशों में इनका प्रोडक्शन या फिर ये बिजनेस को कंट्रोल करते हैं, क्लियर। उसके बाद नेक्स्ट है हमारा fourteenth question, W T O stands for. W T O की फुल फॉर्म बतानी है, that is World Trade Organization. Now let's move to the next one. Next जो हमारा क्वेश्चन रहेगा एमएनसी स्टैंड फॉर, हमें बताना है एमएनसी, इसकी फुल फॉर्म बतानी है। तो MNC stands for multinational company. FDI stands for, FDI full form रहेगी foreign direct investment, okay, FDI. Now let's move to the next one.
नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन रहेगा क्वेश्चन नंबर सेवनटीन्थ है। सेवनटीन्थ क्वेश्चन में पूछा गया, in which year did the government decide to remove barriers on foreign trade and investment in India? कि इंडियन गवर्नमेंट ने कब ट्रेड बैरियर्स को रिमूव किया था? तो वो था 1991 में। ओके, एटीन्थ हमारा क्वेश्चन है, which organisation lays stress on liberalisation of foreign trade and foreign investment? कौन सा ऑर्गेनाइजेशन है जो फॉरेन ट्रेड या फॉरेन इन्वेस्टमेंट के लिबरलाइजेशन के लिए वर्क कर रहा है, उसके फेवर में है कि लिबरलाइजेशन होना चाहिए, ट्रेड बैरियर्स नहीं होने चाहिए, ऐसा कौन सा ऑर्गेनाइजेशन है? तो वो है W T O, World Trade Organization. Now let's move to the next one. Next जो हमारा क्वेश्चन रहेगा क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, नाइनटीन्थ क्वेश्चन है, what is meant by fair globalisation? ये फेयर Globlisation क्या होता है? देखिए Globlisation की हमने बात कर ली, अब ये फेयर हो सकता है, अनफेयर हो सकता है। फेयर को हिंदी में कहेंगे न्याय संगत, यानी कि, अ, benefit should be shared equally, benefits जो हैं वो एक बराबर होने चाहिए, तो उसको हम कहेंगे फेयर। अगर सबको उससे बेनिफिट्स नहीं हो रहे हैं तो उसको हम अनफेयर कहेंगे। अभी जो Globlisation है that is unfair because benefits are not shared equally, कि कुछ को तो बेनिफिट हुआ Globlisation से, कुछ को लॉस भी हुआ। तो फेयर Globlisation क्या है? Fair globalisation means globalisation, a globalisation that would create opportunities for all and ensure that its benefits are shared equally. कि जहां पर एक समान एक साथ जो बेनिफिट्स है वो अगर सबके साथ इक्वली शेयर किए जा रहे हैं तो उसे हम बोलेंगे कि that is fair globalisation. Okay, otherwise वो अनफेयर रहेगा। अब देखिए कि जो हमारे यहाँ पे Globlisation है उसके हम लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन में डिटेल में बात करने वाले हैं, that is not fair to all. जैसे छोटी कंपनी हो गई या फिर जो लेबर क्लास हो गई या फिर रूरल पीपल की बात करें तो उनको उतने ज़्यादा बेनिफिट्स नहीं मिले हैं। Clear? Next question twenty, that is the last one marker question of this chapter. Nearly dash countries of the world are members of W T O as of June 2022। देखिए अभी एट प्रेजेंट की बात करें तो कितने देश हैं जो डब्ल्यू टी ओ के मेंबर हैं, तो वो है 164। तो ये थी हमारे इस चैप्टर के most important one marker question. Now let's move to the next segment, और नेक्स्ट सेगमेंट में हम डिस्कस करेंगे इस चैप्टर के most important 2 and 3 marker question को। इस पे देखिए फर्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है, describe any 5 factors that promote the multinational corporation MNCs to set up their production units in particular place. कि हमें कोई 5 फैक्टर बताने हैं जो अट्रैक्ट करते हैं कि मल्टीनेशनल कंपनी को इंडिया में इन्वेस्टमेंट करना है तो कहाँ करना है या नहीं करना है, कौन से फैक्टर है, which factors attract multinational companies to invest in particular place. Okay, क्यों इन्वेस्ट करती है? तो देखिए इसमें कौन-कौन से, अ, फैक्टर रिस्पॉन्सिबल होते हैं। तो सबसे पहले क्लोजनेस टू द मार्केट, जनरली क्या होती है कि multinational companies nowadays they are in search of a market where they can sell their products, जहाँ पे वो अपने प्रोडक्ट को बेच पाए, ठीक। तो जहाँ पर मार्केट अवेलेबल होती है तो वहाँ पे वो अपनी इंडस्ट्री को, अपनी यूनिट को सेटअप करने की कोशिश करती है। For example in India, Ford India, जो फोर्ड कंपनी है वो इंडिया में आकर के उन्होंने चेन्नई के आसपास अपना प्लांट सेटअप कर लिया। क्यों सेटअप कर लिया? उन्हें पता गाड़ियाँ यहीं बेचनी है तो यहीं बना लेना। Okay, so first factor that attract the multinational company is the closest to the market, because the main objective of any company is to earn profit by selling the products. So they always in search of market. वो मार्केट की सर्च में होते हैं, जहाँ मार्केट मिलेगी वहाँ पे सेटअप करेंगे। सेकंड है availability of the skilled और unskilled labour at low cost. Second है वो ये भी देखते हैं कि लेबर की कॉस्ट क्या रहेगी। अब जैसे इंडिया जैसे कंट्री की बात करें तो labour is available at very low cost, आसानी से अवेलेबल है, चाहे वो स्किल्ड हो, चाहे वो अनस्किल्ड हो, चाहे वो सेमी स्किल्ड हो। अब यूरोपियन मार्केट में लेबर की कॉस्ट है वो काफ़ी हाई रहती है, तो वहाँ पे प्रॉफिट कम हो जाता है क्योंकि प्रोडक्शन कॉस्ट हाई हो जाती है। So nowadays the companies are setting their setup और the industries in those areas where labour is not only available but available at cheap rates और cheap cost, okay, low cost के ऊपर जहाँ अवेलेबल है। और तीसरा availability of the raw material, जहाँ पे रॉ मटेरियल अवेलेबल होगा वहीं पे वो इंडस्ट्री सेटअप कर लेंगे। ज़रूर थोड़ी है कि कॉटन यहीं से लेकर के जाएँ और फिर वो कपड़ा बनाएं फिर वापस लेकर के आएँ, यहीं पे सेटअप करेंगे ना। ओके, उसके बाद फोर्थ है government policies that look into और लुक आफ्टर their interest. इसके साथ साथ फोर्थ फैक्टर गवर्नमेंट पॉलिसीज भी अट्रैक्ट करती है। जैसे for example in India the government are being set up S E Zs, special economic zone बना रही है, तो वहाँ पे अट्रैक्ट किया जाता है कि भाई आपको सब कुछ फ्री फ्री देंगे कुछ टाइम के लिए, तो कंपनीज इन्वेस्ट करेगी। ओके, इसके साथ साथ developed infrastructure, they these companies, multinational companies look for the developed infrastructure too, because that reduces their production cost. Production cost है वो कम हो जाती है उससे। और इसके साथ साथ जैसे सेफ्टी मेजर्स में आ गया, जहाँ पे सिक्योरिटी, अब कोई भी कंपनी की अगर हम बात करें तो वो पाकिस्तान में या अफ़गानिस्तान में या फिर इराक में, जहाँ पर हर रोज़ कुछ ना कुछ होता रहता है, ब्लास्ट होते रहते हैं, वहाँ थोड़ी इन्वेस्ट करेगी। तो जहाँ पे सेफ्टी सिक्योरिटी होती है तो वहाँ पर ये चीज़ भी मायने रखती है कि कहाँ पर पीसफुल एरिया, तो वहाँ पे वो इन्वेस्टमेंट करेगी। ये कुछ फैक्टर्स है that attract multinational company to invest in particular area. Now let's move to the next one. Second question की बात करेंगे। सेकंड क्वेश्चन है what is the role of W T O in international trade. Okay, W T O stands for World Trade Organization. Okay, World Trade Organization is the full form of W T O and at present 164 countries are the member of W T O. Okay, इसके जो मेन ऑब्जेक्टिव क्या, ऑब्जेक्टिव बोल दीजिए या फंक्शन बोल दीजिए, एक ही बात है, ठीक। तो इसके सेम ही है। तो फर्स्ट इसका ऑब्जेक्टिव या एम क्या है, W T O's main aim is to liberalise international trade. Main function है कि इंटरनेशनल ट्रेड को लिबरलाइज करना, यानी कि it is working towards the removal of the trade barriers. ये वर्क कर रहा है कि ट्रेड बैरियर्स नहीं होने चाहिए, खुले व्यापार की, ओपन ट्रेड की पॉलिसी होनी चाहिए। Okay, so world, world trade organisation और W T O's main aim is to liberalise international trade. It establish और set up rules and regulations regarding international trade and sees that these rules are being obeyed. Okay, अब देखिए कि दूसरा काम क्या करते हैं कि W T O set up rules and regulations for international trade and it also observe that these rules are obeyed. वो ये भी देखता है कि इनको फॉलो किया जा रहा है, रूल रेगुलेशंस भी जो इंटरनेशनल ट्रेड के वो भी डब्ल्यू टी ओ ही सेटअप करता है। It also resolve the trade related conflicts, trade related जो इश्यूज है उसको सॉल्व भी ये करता है। ओके, तो तीन फंक्शन हो गए ना। पहला है the main objective of the W T O is to liberalise international trade. Second, it setups rules and regulations for the international trade. And third, it try to sort out the issues related to the international trade. जो भी ट्रेड रिलेटेड झगड़े विवाद होते हैं उनको सुलझाना भी इसी का काम है। Okay, now let's move to the next one. Next जो हमारा क्वेश्चन रहेगा, थर्ड क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया मोस्ट इंपॉर्टेंट की सीरीज में, why are trade barriers imposed on the foreign trade and investment in a country? कि जो फॉरेन ट्रेड या इन्वेस्टमेंट है उसमें ट्रेड बैरियर्स, जो फॉरेन ट्रेड है या इन्वेस्टमेंट है उसके ऊपर ट्रेड बैरियर क्यों इम्पोज किए जाते हैं। ओके, पहला है फर्स्ट टू इंक्रीज, डिक्रीज और रेगुलेट फॉरेन ट्रेड। फॉरेन ट्रेड को अगर बढ़ाना हो, घटाना हो, कंट्रोल करना हो, मैनेज करना हो तो उसके लिए ट्रेड बैरियर को यूज़ किया जाता है। Okay, first to increase, decrease और रेगुलेट और control foreign trade, generally countries impose trade barriers. अब देखिए, टैक्स लगा दिया, ज़्यादा लगा दिया मतलब सामान नहीं आएगा, टैक्स कम कर दिया सामान बाहर से ज़्यादा आएगा, हमने कोटा फिक्स कर दिया लिमिटेड आएगा। तो हम करें ना, इंक्रीज करें, डिक्रीज करें, रेगुलेट करें। Okay, so to increase, decrease और regulate foreign trade generally countries impose trade barriers. Okay, उसके बाद सेकंड है to decide what kinds of goods and how much of each should come into the country. इसके लिए भी ट्रेड बैरियर लगाए जाते हैं। To decide what type of goods and how much goods should come in the country, कि कितना आना चाहिए, तो उसके लिए ट्रेड बैरियर लगा दिए जाते हैं कि कितना आए। जैसे कोटा फिक्स कर दिया, पाकिस्तान से चीनी आती है अपने यहाँ पे, हमने कोटा फिक्स कर रखा कि इतनी आ सकती है, तो वो क्या, that is also trade barrier. Clear. Third है to protect the producers within the nation from foreign competition trade barriers are imposed. इसके साथ साथ ये होता है कि sometimes to protect local industries country जो होती है that impose trade barrier. Okay, government impose trade barrier. तो अब जैसे हमने किया था आज़ादी के बाद, हमने क्या किया था कि we impose trade barrier to protect our local country, local industries. Local industries को हमने प्रोटेक्ट करने के लिए ट्रेड बैरियर लगा दिए थे। तो ऐसा भी किया जा सकता है। तो ये मेन uh, जो ऑब्जेक्टिव होते हैं ट्रेड बैरियर के यही होते हैं, टू इंक्रीज, डिक्रीज और रेगुलेट फॉरेन ट्रेड, और to decide what should come and how much should come, कितना आए और क्या आए उसके लिए ट्रेड बैरियर लगाए जाते हैं। Sometimes to protect local industries और local producers we impose trade barrier. उसके बाद नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन रहेगा, फोर्थ क्वेश्चन है यहाँ पे, फोर्थ क्वेश्चन को देखिए, what is the impact of globalization on the consumers of India. Indian consumers के ऊपर इसके क्या इम्पैक्ट रहे हैं। देखिए ज़्यादातर पॉजिटिव इम्पैक्ट रहे हैं, हम यहाँ पे पॉजिटिव इम्पैक्ट की बात करेंगे। लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस में हम पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों डिस्कस करने वाले हैं। देखिए पॉजिटिव इम्पैक्ट क्या पड़ा है Globalisation का आफ्टर 1991 के बाद क्या क्या चेंजेस आए। देखिए more choices are available in the market nowadays. After the globalization more choices are available in the market. पहले देखिए नोकिया, मोटोरोला दो ही कंपनी होती थी मोबाइल की, स्लोरा, ओनिडा दो ही टीवी होती थी, गाड़ियाँ मारुति, एम्बेसडर दो ही गाड़ियाँ होती थी। अब क्या है, मार्केट में जाइए पता ही नहीं चलता इतनी गाड़ियाँ आ रही है, हर रोज़ कोई गाड़ी लॉन्च हो रही है, हर रोज़ कोई नया मोबाइल का मॉडल लॉन्च हो रहा है, हमें पता ही नहीं होता कि अच्छा ये भी मोबाइल की कंपनी है। नए नए ब्रांड के कपड़े आपको अवेलेबल हो रहे हैं, सब कुछ बदल रहा है। तो अब जो हमारे पास Globalisation के कारण क्या हुआ है कि अलग अलग नेशन की कंपनीज है वो यहाँ पे आ रही है, मल्टीनेशनल कंपनीज आ रही है, उनके प्रोडक्ट यहाँ पे अवेलेबल है। So we are having more choices in the market, ज़्यादा चॉइसेस अवेलेबल है, कंफ्यूज हो जाते हैं क्या खरीदे क्या नहीं करें। ये पहला पॉजिटिव इंपैक्ट है। Second, cheaper goods. Now the goods और products are available at cheaper cost, low cost के ऊपर अवेलेबल है। पहले देखिए अगर बात की जाए, मैंने पहला जो सेल फोन लिया था शुरुआत में, नोकिया 1100 लिया था, जिसमें एक टॉर्च थी और दूसरा दुनिया का सबसे खतरनाक स्नेक होता था जो खुद को ही काटते हुए मर जाता था, बस यही होता था। उसका बिल है मेरे पास सिक्सटी एट हंड्रेड रुपीज़ का है, सिक्सटी एट हंड्रेड रुपीज़ का कुछ भी नहीं था उसमें। और अब देखिए मल्टीमीडिया फ़ोन आ जाते हैं सेवन हंड्रेड में, सब कुछ है उसमें। तो अभी जो प्रोडक्ट हैं due to the globalization, products are available at low cost, cheaper rates के ऊपर अवेलेबल है। कोई प्रोडक्ट देख लीजिए सस्ते में मिल रहा है पहले के कंपैरिजन में। तो ये भी Globalisation का इम्पैक्ट है, क्योंकि जब कंपटीशन बढ़ता है तो चीज़ें सस्ती होती है। उसके बाद थर्ड है better quality products are available nowadays. पहले क्या था, पहले ये था कि जैसे आपने देखा होगा कि आज से अगर फाइव सेवन ईयर्स बैक भी बात की जाए, टेन ईयर्स बैक बात की जाए, तो उस वक्त काफ़ी सारी शॉप ऐसी होती थी जहाँ पे मोबाइल को रिपेयर किया जाता था। आजकल ऐसा कुछ नहीं होता। आजकल देखिए कि सेल फ़ोन गिर जाते हैं, आईफोन भी है वो भी गिर जाता है, ना आईफोन को कोई फ़र्क पड़ता है ना जिसका गिरा है उसको फ़र्क पड़ता है, क्योंकि पता है कि कुछ नहीं होगा। तो ये प्रोडक्ट की क्वालिटी इंप्रूव हुई है पहले के कंपैरिजन में। बेटर सर्विसेज, सर्विसेज बेटर हुई है। पहले कोई प्रॉब्लम हो जाती थी, टेक्नीशियन आते ही नहीं थे, सिक्स मंथ थ्री मंथ्स पता ही नहीं चलता था। अब देखिए कि तुरंत एक कॉल के ऊपर आते हैं, आप कॉल कीजिए कस्टमर केयर को किसी प्रोडक्ट के, दो मिनट में बीस बार तो आपको सर सर बोल देंगे, बड़ी रिस्पेक्ट देंगे, इज्जत देंगे और आपको क्वालिटी सर्विस भी मिलेगी। ओके, ऐसी better living standard nowadays we are having all type of the facilities at cheaper rates and it is also the impact of globalization. Clear? तो ये कुछ पॉजिटिव इम्पैक्ट्स है Globalisation के।
Now let's move to the next one. Next जो हमारा क्वेश्चन रहेगा क्वेश्चन नंबर सिक्स मैंने यहाँ पे लिख दिया, ये फिफ्थ ही क्वेश्चन है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन रहेगा मोस्ट इंपॉर्टेंट में शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस में ये है, explain by giving examples that multinational corporations, MNCs, multinational companies are spreading their production in different ways. हमें बताना है कि मल्टीनेशनल जो कंपनीज है वो अपने प्रोडक्शन को कैसे एक्सपेंड करती है, कैसे स्प्रेड करती है, कैसे फैलाती है। तो देखिए थ्री रूट्स होते हैं, तीन तरीके होते हैं। Okay, multinational companies are spreading their production in different ways. First one, by setting up partnership with local companies, कि वो लोकल कंपनी के साथ पार्टनरशिप कर देती है। For example Maruti Suzuki, Hero Honda, example है ना, Mahindra and Mahindra with Ford, इन्होंने ऐसे ही सेटअप किया था। तो पहला तरीका ये होता है कि लोकल कंपनी के साथ वो पार्टनरशिप कर लेती है, ठीक। So first route is by setting up partnership with local companies. Second है by placing order with local companies. दूसरा तरीका होता है लोकल कंपनी को ऑर्डर देती हैं, for example garments, footwear, sports items, food product etcetera. These are generally prepared by the local companies on the order of the M N Cs. M N Cs order देती है कि भाई ये प्रोडक्ट चाहिए, इस क्वालिटी का चाहिए, इतने टाइम में चाहिए, ऐसा ऐसा चाहिए, वो बना करके देते हैं, वो ठप्पा लगा करके बेच देते हैं। लोकल कंपनी का प्रोडक्ट है वो सस्ता होता है और उसका ठप्पा लग जाता है ब्रांड का, क्योंकि वो क्वालिटी भी इंश्योर करते हैं, वो महंगा हो जाता है। एक तरीका ये भी होता है। थर्ड वे है बाय बाइंग लोकल कंपनीज, छोटी कंपनियों को खरीद कर लेते हैं वो। Okay, for example Cargill buying Prakash foods in India, Prakash की टॉफ़ियाँ आती है, बहुत कुछ आता है प्रकाश का, उसको कारगिल कंपनी है अमेरिका की, यूएसए की, उसने उसको खरीद लिया है, ऐसा भी करते हैं। तो there are the three routes, three ways are there कि कैसे वो अपने बिजनेस को एक्सपेंड करती है, और उसमें से मोस्ट कॉमन रूट है बाइंग द लोकल कंपनी। जो थर्ड वन है that is the most common route, ज़्यादातर कंपनीज ऐसा करती है। अब वो खरीदती क्यों है लोकल कंपनीज को? देखिए लोकल कंपनी को खरीदने में बेनिफिट्स ये रहते हैं कि उनको एक मार्केट मिल जाती है, जमा जमाया कुछ बिजनेस मिल जाता है, कुछ एम्प्लॉयज़ मिल जाते हैं जिनको समझ होती है, फिर धीरे धीरे वो इन्वेस्टमेंट करके एक्सपेंड करते हैं अपने बिजनेस को। Now let's move to the next segment. Next segment की बात करेंगे और नेक्स्ट सेगमेंट में हम डिस्कस करेंगे इस चैप्टर से related most important long answer type questions. देखिए इसमें फर्स्ट जो हमारा क्वेश्चन रहेगा, जो हमने अभी डिस्कस किया था ऊपर ही, analyse the impact of globalisation. Globalisation के इम्पैक्ट्स की बात करनी है, क्या इम्पैक्ट पड़े। तो देखिए पॉजिटिव भी है नेगेटिव है, तो क्वेश्चन की लैंग्वेज भी चेंज हो सकती है कि what are the positive and negative impacts of globalisation, same बात रहेगी। तो देखिए हमने पॉजिटिव इम्पैक्ट की पहले बात कर लेते हैं, जो हमने ऊपर भी डिस्कस किया था।
फर्स्ट है more choices are available in the market due to the globalization. We have the wide range of the choices in the market, whether it is in the shoes, whether it is in the garments, whether it is in the automobile, mobile, किसी में भी जाइए। पहले देखिए, हम जब सेल फ़ोन की बात करते थे तो दो ही सेल फ़ोन थे, अब बहुत सारे हैं, उसमें मॉडल्स बहुत सारे हैं। हम जब सर्विस प्रोवाइडर की बात करते थे, बी एस एन एल होता था। बी एस एन एल के जो मेरे पास सिम कार्ड है, अभी जो सिम कार्ड है 1950 रुपीज़ का सिम कार्ड लिया था। सिक्स मंथ की जो वैलिडिटी के लिए 550 रुपीज़ पे करने होते थे। अब क्या है, अब तो सिम कार्ड तो फ्री में मिलता है, डेटा मिलता है उसके साथ तो फ्री में। ओके, अब चॉइसेस बढ़ गई है मार्केट में। आपको वो पसंद नहीं आता, आप पोर्ट करवा लीजिए। पहले पोर्ट का कोई ऑप्शन नहीं था, या तो बी एस एन एल या फिर बी एस एन एल, एक ही ऑप्शन था। ओके, सेकेंड है cheaper goods, products are available at cheaper rates in the market. जो चीज़ें पहले महंगी होती थी वो बहुत सस्ती हो गई है, जो चीज़ें रेंज से बाहर होती थी वो रेंज में आ गई है। आप घर में देखिए कि all types of products are available, all type of the facilities are available. क्यों? क्योंकि ये सस्ती हो गई है। Okay, so cheaper rates, cheaper products और goods are available in the market due to the globalization. ये कंपटीशन के कारण हुआ है। जब भी कंपटीशन होता है चीज़ें सस्ती होती है। जब भी एक दुकानदार आपको अगर मिलेगा ना एक मोहल्ले में, वो महंगी चीज़ें देगा। दो अगर आ जाए तो सस्ती होने शुरू हो जाती, चार आ जाए और सस्ती होगी। जो रीजनेबल प्राइसेस है उसके ऊपर प्रोडक्ट अवेलेबल होते हैं। तीसरा, बेटर क्वालिटी प्रोडक्ट्स, कि due to the competition and due to the globalization we are now getting the better quality product, whether it is in the automobile, mobile और इन IT sector, किसी में लगा लीजिए, क्वालिटी अच्छी मिलती है हमें। फोर्थ इम्पैक्ट है better services, we are getting better services too. Even जो डेढ़ सौ रुपये का अगर आप कुछ प्रोडक्ट खरीद रहे हो तो उसकी भी केयर सर्विस आपको मिल रही है और बंदा आएगा आप ठीक करके जाएगा। ओके, वारंटी आपको मिलती है, गारंटी आपको मिलती है, मिलती है ना। तो वो चीज़ें कैसी हुई, Globalisation का असर है ये। पहले ऐसा नहीं होता था। गाँव में या कहीं पे देखिए दूर दराज के इलाकों में टेलीफोन होते थे बी एस एन एल के, और वो ख़राब अगर हो जाते छः छः महीने तक वो ख़राब ही रहते थे, बंद ही रहते थे, भाई आते ही नहीं थे, कॉल रिसीव ही नहीं होती थी। We use to call customer care of B S N L और वो रात को बारह बजे जा कर के कॉल मिलती थी, उससे पहले तो मतलब ही नहीं होता था। ओके, तो ये दिक्कतें थी, अब ऐसा कुछ नहीं है। उसके साथ साथ better living standards, we are getting all type of the products at reasonable rates and that's improved our living standard. हमारा लिविंग स्टैंडर्ड इंप्रूव हुआ है। पहले एक गांव में कहीं पे एक कॉलोनी में चार या दो या एक स्कूटर हुआ करता था बजाज या वेस्पा का। अब देखिए घर में मेंबर तीन है और जो व्हीकल है वो पांच मिलेंगे। घर में मेंबर दो हैं, मोबाइल छः मिल जाएंगे, ऐसा भी हो रखा है। क्लियर। एक घर उसमें दो टीवी, पहले एक गली में एक टीवी हुआ करता था। तो लिविंग स्टैंडर्ड भी हमारा इंप्रूव हुआ है Globalisation के कारण, क्योंकि चीज़ें ईजिली अवेलेबल है और चीपर रेट्स के ऊपर अवेलेबल है, वाइड रेंज में अवेलेबल है। इसके साथ साथ रिडक्शन इन पॉवर्टी, जो Globalisation है that created employment facilities, employment facilities मिली है लोगों को। Lakhs of people are employed in the industries और द मल्टीनेशनल कंपनीज में एम्प्लॉयड है, and that helped in the deduction of poverty. Poverty इसमें कम हुई है, रिडक्शन हुआ है पॉवर्टी का। इसके साथ साथ reduction in unemployment because people are getting jobs in the multinational companies, so there is reduction in unemployment too, बेरोजगारी भी डिक्रीज हुई है, कम हुई है। ओके, तो ये पॉजिटिव इम्पैक्ट्स Globalisation के। ओके, आपको डिटेल में थोड़ा सा लिखना है। उसके बाद इसके नेगेटिव इम्पैक्ट्स की बात करें तो कुछ नेगेटिव इम्पैक्ट्स रहे। Globalization has led to the collapse of small producers who face stiff competition from cheaper imports. देखिए पहला जो नुकसान पहुंचा किनको, कि जो स्मॉल प्रोड्यूसर्स है they lost everything because they are not able to compete with the MNCs. MNCs के साथ वो कम्पीट नहीं कर पा रहे हैं, उनका धंधा चौपट हो गया। सेकंड है workers no longer have job security as they are employed flexibly. कि देखिए मल्टीनेशनल कंपनी को अट्रैक्ट करने के लिए हमने क्या कर रखा है, हमने लेबर लॉज है उनको फ्लेक्सिबल बना दिया कि भाई अपनी मर्जी से काम पे रखिए। इससे क्या हुआ कि कंपनी काम पे तो रख रही है, वर्किंग आवर्स ज़्यादा हो गए हैं, जॉब सिक्योरिटी दे नहीं रही, जब जॉब चाहिए काम चाहिए जॉब पे रख लिया, उसके बाद कि भाई घर जाओ छुट्टी। ओके, तो वर्कर्स है they are suffering negatively due to the globalization because of the flexibility in the labour laws, तो इससे उनको भी लॉस हुआ है। और तीसरा जो नेगेटिव इम्पैक्ट है, it may lead to the greater dependence of under developed countries on advance countries. जो अंडर डेवलप्ड कंट्रीज है, जो आ, कह सकते हैं कि जो डेवलप हुई नहीं है, विकसित जो देश है, they are going to depend on developed nations for forever. हमेशा के लिए उनके ऊपर डिपेंडेंट रहेंगे, क्योंकि खुद की इंडस्ट्री वो सेटअप हो ही नहीं पाएगी कभी, क्योंकि बाहर वालों का सामना वो नहीं कर पाएंगे। तो ये कुछ नेगेटिव इम्पैक्ट्स हैं। ओके, तो यूँ कह सकते हैं नेगेटिव इम्पैक्ट्स में that Globalisation, जो आउटकम्स ऑफ Globalisation है that is not fair to all, सबके लिए फेयर नहीं है, it must be fair for all, सबके लिए फेयर होना चाहिए, benefit should be shared equally, सबको एक समान लाभ मिलना चाहिए। ओके, तो ये इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा, चैप्टर का मेन थीम है ये क्वेश्चन। उसके बाद नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन रहेगा, सेकंड क्वेश्चन है लॉन्ग आंसर टाइप में, which factors have stimulated the globalization process. ये देखिए cbse के जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है। कौन से फैक्टर्स हैं जिन्होंने Globalisation को इनेबल किया है, that helped in the rise of और ग्रोथ ऑफ Globalisation. अब देखिए फर्स्ट है इम्प्रूवमेंट इन द ट्रांसपोर्टेशन।
In the last 50 years there have been a lot of improvement in the transportation technology. This has made faster delivery of goods across long distances possible at lower cost. देखिए कि due to the improvement in the transportation now a longer distance can be covered at, uh, कह सकते हैं कि शॉर्ट टाइम में, शॉर्ट पीरियड में हम कवर कर सकते हैं और लोअर कॉस्ट में, कम कीमत पे। अब इससे Globalisation हुआ, पहले ये पॉसिबल ही नहीं था। पहली बार ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटीज़ नहीं थी और जो थी तो वो एक्सपेंसिव थी, तो जो ट्रेड था वो लिमिटेड था। Now we can easily get the products और the goods of another country in our country, और our, our products are available in any corner of the world at cheaper rates due to the lower cost of the transportation और एफिशिएंट ट्रांसपोर्टेशन है, उसके कारण चीज़ें मिल रही है। पहले कहाँ जा पाते थे, अब देखिए कि हम कहीं पे जा रहे हैं, लोग भी ईजिली पहुँच रहे हैं, प्रोडक्ट भी ईजिली पहुँच रहे हैं, क्योंकि जो, अ, ट्रांसपोर्ट की कॉस्ट है, चाहे वो वाटरवेज की है, चाहे वो रोडवेज की है, चाहे वो एयरवेज की है, सबकी कम हुई है। ठीक, तो इससे Globalisation हुआ। अगर ये महंगे होते उतने ही तो भाई प्रोडक्ट नहीं आने थे, क्योंकि महंगे हो जाते तो कौन सा खरीदने वाले थे कौन। उसके बाद सेकेंड है development in IT industry. IT sector की बात करें, इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी की बात करें, तो उसमें देखिए काफ़ी सारा डेवलपमेंट हुआ है। Technology in the areas of telecommunication and computers has been advancing rapidly. Telecommunication facilities such as the telephone, telegraph, mobiles, fax, these are, uh, being used widely. लोग इनको यूज़ कर पा रहे हैं। इससे भी क्या हुआ कि हम ईजिली कनेक्ट हो पाए। जैसे सेल फोन है, सेल फोन मतलब आपके हाथ में मार्केट है, ओके। तो इ-, इन्होंने भी Globalisation के प्रोसेस को देखिए दोनों तरीके से, it has connected, this facility has connected various markets of the world, market को आपस में जोड़ा है। It has made, uh, to control the business easily, इस बिजनेस को ईजिली कंट्रोल किया जा सकता है। And markets are now accessible in each and every corner of the world. हर कोने में पहुंच हो गई है मार्केट की, घर बैठे मार्केट में घूम रहे हैं हम क्योंकि मोबाइल है हमारे पास, ओके। तो इससे भी Globalisation के प्रोसेस में हेल्प मिली है। बा-, बाकी सोचिए कि अगर इंटरनेट या ऐसी चीज़ें ना होती तो क्या होता भाई, बिजनेस कंट्रोल हो ही नहीं पाता था। अब अंबानी अडानी है वो घर पे बैठे हुए कैसे अपनी दुकानें संभाल पाते हैं, नहीं संभाल पाते ना, लेकिन अब पॉसिबल है। उसके बाद इंटरनेट, इंटरनेट को हम IT के साथ भी कनेक्ट कर सकते हैं, सेपरेट पॉइंट भी बना सकते हैं। Internet also allows us to send instant electronic mails, emails, talk voice mails, video calls etcetera at very low cost के ऊपर हम वीडियो कॉल कर सकते हैं, ईमेल भेज सकते हैं, okay. Even the payment of money from one bank to another bank can be made through the e banking और UPIs. It has also played a very important role in the rapid globalization process. जो रैपिड Globalisation उसमें इसने भी एक रोल प्ले किया, और ज़्यादा ईजी हो गया, मोबाइल से पेमेंट भी करना शुरू कर दिया हमने, वीडियो कॉल करके प्रोडक्ट हम देख भी सकते हैं। तो इसका भी अपना एक रोल है मार्केट को जोड़ने में, कनेक्ट करने में। इसके साथ साथ अदर जो फैक्टर्स है, role of M N Cs, M N हैं कौन सी होती है MNCs? Multinational companies are those companies which own और produce product in more than one nation. इन्होंने भी जोड़ा, जब एक देश की कंपनी दूसरे देश में आ रही तो मार्केट आपस में कनेक्ट हो गई। ऐसी लिबरलाइजेशन का प्रोसेस है, अगर लिबरलाइजेशन ना होता तो, तो भी नहीं हो सकता था Globalisation. Liberalisation is the process of removal of trade barriers, it allows open trade और द फ्री ट्रेड को अलाउ करती है। तो ये भी एक मेन फैक्टर है जिन्होंने, जिन्होंने Globalisation को ईजी बनाया है। इसके साथ साथ role of W T O. W T O stands for World Trade Organization and the main objective of W T O is to liberalise international trade. अब लिबरलाइज हो गया तो Globalisation होना ही था। ओके, तो ये कुछ फैक्टर्स हैं जो Globalisation के लिए रिस्पॉन्सिबल है। Now let's move to the next one. Next हमारा थर्ड क्वेश्चन रहेगा, that is the last 5 marker question of this chapter. How can globalization be made more fair और evaluate the measures to make globalization more fair. देखिए यहाँ देखिए, जो Globalisation है that is not fair. Fair समझ रहे हैं ना, फेयर को हिंदी में बोलते हैं न्याय संगत नहीं है, ठीक, न्याय संगत होता है फेयर, अब न्याय संगत नहीं है, अनफेयर है, यानी सबको इक्वली बेनिफिट नहीं हुए Globalisation से। यहाँ हमसे क्या पूछा जा रहा है, हमें ये कहा जा रहा है कि भाई कुछ सजेस्ट कीजिए कि इसको फेयर कैसे किया जाए। ओके, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। लास्ट 10 ईयर की बात करें cbse एग्जाम की, तो 4-5 टाइम्स आपको ये क्वेश्चन एनुअल एग्जाम में दिखाई देगा। तो यहाँ देखिए, fair globalization would create opportunities for all and also ensure that the benefits of globalization are shared better. कि Globalisation, फेयर Globalisation का मतलब होता है कि opportunities should be equal for all and the benefits should be shared equally. Benefits हैं वो भी सबको एक बराबर मिले, उसे हम बोलते हैं fair globalization. The government can play a major role in making this possible if needs to frame policies for all. इसमें फेयर कौन कर सकता है? Government can play very important role that can frame policies that, uh, should share, that can share equal benefits. ये पॉलिसीज बनाई जा सकती है जिससे कि सबको इक्वल बेनिफिट मिले। Government can ensure that labour laws are properly implemented and workers get their rights. Benefits of globalization are shared better. जैसे गवर्नमेंट क्या कर सकती है लेबर को प्रोटेक्ट करने के लिए, labour law should be implemented properly, properly implement किया जाए, स्ट्रिक्टली इंप्लीमेंट किया जाए, तो वो जो वर्किंग क्लास को लॉस हो रहा है वो नहीं होगा। ऐसी government can support small producers to improve their performance till the time they become strong enough to compete. ऐसे स्मॉल प्रोड्यूसर्स है that can be supported, financially support किया जा सकते हैं, they can be supported by imposing trade barriers लगाए जा सकते हैं उनके लिए, पर्टिकुलरली प्रोटेक्ट किया जा सकता है। तो एक ये भी तरीका है कि उनको प्रोटेक्ट किया जाए ताकि जो स्मॉल बिजनेसमैन है उनको लॉस ना हो। फाइनेंशियली हो सकता है और बाय इम्पोजिंग ट्रेड बैरियर हो सकता है, टेक्नोलॉजिकली हो सकता है, किसी भी तरीके से। ऐसे ही government can negotiate at W T O for fairer rules. Massive companies और representation related to the trade and investment at WTO can be increased. ऐसी डब्ल्यूटीओ के जो नॉर्म्स है that is not fair for all. So government should negotiate at the WTO for the fair rules, कि वहाँ पे भी नेगोशिएशन गवर्नमेंट ही कर सकती है, हमारी नहीं सुनेंगे कोई। ओके, ऐसी government should also align other developing countries with similar interest to fight against the domination of developed nation in the, uh, countries और developed nations in WTO. इसके साथ साथ गवर्नमेंट है, they should uh, they should tie up with the developing nations to fight against the developed nation के साथ वो संघर्ष कर पाए, क्योंकि वो उनका दबदबा, उनके फेवर में रूल्स बने हुए, ये भी किया जा सकता है। If necessary the government should use trade और इन्वेस्टमेंट बैरियर्स को भी यूज़ किया जा सकता है। अगर और कुछ नहीं होता तो बैरियर्स लगा दीजिए, भाई इस कंपनी को हमें प्रोटेक्ट करना है, प्रोटेक्ट करना है, इस प्रोडक्ट से रिलेटेड जो इंडस्ट्रीज है उनको प्रोटेक्ट करना है, तो ये किया जा सकता है। तो ये कुछ तरीके हैं, मेथड है जिससे कि फेयर Globalisation के लिए कुछ पॉजिटिव आउटकम्स लाए जा सकते हैं। तो ये था चैप्टर हमारा Globalisation and Indian economy. I hope सारे क्वेश्चंस, सारे डाउट्स, कंसेप्ट आपके क्लियर हो गए होंगे। और इसके साथ साथ देखिए आपको सोशल साइंस में एक प्रोजेक्ट प्रिपेयर करना है, कंज्यूमर अवेयरनेस प्रोजेक्ट या उपभोक्ता प्रोजेक्ट है। ये प्रोजेक्ट ऑलरेडी मैं पब्लिश कर चुका हूँ, आपको प्लेलिस्ट में जाना है, वहाँ पे प्रोजेक्ट्स एंड असाइनमेंट की एक अलग से प्लेलिस्ट बनाई हुई है, वहाँ इंग्लिश और हिंदी मीडियम ये सेपरेटली ये प्रोजेक्ट अवेलेबल है, तो वहाँ से आप इजीली इसको बना सकते हो। आपके लिए 5 मार्क्स इस प्रोजेक्ट के होते हैं इंटरनल असेसमेंट के, जो कि बहुत मायने रखते हैं। इसके साथ साथ आप मुझसे जुड़ सकते हो टेलीग्राम के ऊपर geography guru, इंस्टाग्राम के ऊपर geography guru ऑफिशियल, और व्हाट्सएप का चैनल भी अवेलेबल है जिसका लिंक आपको इंस्टाग्राम या टेलीग्राम दोनों के ऊपर अवेलेबल हो जाएगा। आज के लिए बस इतना ही। Thank you, bye bye, have a nice day.